बच्चों ये जागने का समय है बस दो घंटे और चलो बच्चों आज बहुत अच्छा दिन है बहुत दूप है लेकिन बच्चों आज हैलोवीन है हैलोवीन? अरे हाँ अरे क्या तुम ठीक हो? मैं बिल्कुल ठीक हूँ बोले बच्चे अब तुम मुझे नीचे मिलो और फिर तुम्हारे कपड़े देखते है पता नहीं हमारे कपड़े कैसे होंगे चलो चल कर देखते है चलो रबल पहले तुम से शुरुवात करते है ठीक है, मैं अभी आता हूँ मैं देखना चाहता हूँ रबल क्या पहन के आएगा हाँ देखो मैं दिवार पर बिचड़ सकता हूँ बहुत ज़्यादा गर्मी है रबल क्या तुम मकड़ी से डरते हो अरे हां मुझे लगता है मैं भी आया बिचारा रबल उमेद करते हैं इस बार वो कुछ डैराम नाना पहन के आए मुझे देखो मैं हूँ बेचुका ओ तुम कितने प्यारे लग रहे हो रबल यह बढ़िया है ठीक है अब मेरी बारी जाओ सकाई मुझे लगता है सकाई कुछ प्यारी चीज़ लेगा आएगी देखो दोस्तो मैं चुडैल हूँ चुडैल क्या तुम कुछ अच्छा पहन सकती हो ठीक है मैं अभी आई दोस्तो तुम फैरी प्रिंसेस के बारे में क्या सोचते हो बहुत बढ़िया अब मेरी बारी माफ कीजि़े का मैं देखना चाता हूँ चीज क्या पहनता है मुझे देखो मैं कद्धू हूँ अरे बहुत प्यारा प्यारा लेकिन डरावना नहीं है कुछ और पहनो हाँ लेकिन जादा डरावना भी नहीं मैं तुम्हारी टॉफी खाना चाहता हूँ मैं हूँ वेंपायर हाँ लेकिन ये डरावना है अरे घबराओ नहीं ये मैं हूँ वेंपायर चेज हाँ अरे कितना बेवकोफ हुम है मुझे लगता है अब मैं नहीं डरूँगा अब मेरी बैली मार्शल के कॉस्ट्यूम पहनने के बाद हम ट्रिक और ट्रीटिंग पे चलेंगे देखो मैं कंकाल हूँ हम लगता है ये ज़्यादा पतला हो गया हम मेरा इंतिजार करो मैं भी आया मुझे मार्शल के कॉस्ट्यूम देखने की बहुत जल्दी है क्या मैं बदमाश लग रहा हूँ यानि लुटेरे बिल्फुल सही वा बहुत बढ़िया बच्चों चलो बच्चों अब ट्रिक और ट्रीटिंग करते हैं सबसे पहले सुरक्षा इसलिए इस बेल्ट को पहनो ये हो गया अब ठेज और स्काई की बारी बढ़िया ठीक है बढ़िया क्या सभी ट्रिक और ट्रीटिंग के बारे में जानते हैं नहीं क्या तुम बताओगे हाँ तु ट्रिक और ट्रीट क्या है हम लोग बारी बारी से हर किसी के घर में जाएंगे और जब वो दर्वादा खोलेंगे तुम कहोगे ट्रिक और ट्रीट फिर वो तुम्हें दावत देंगे दावत वाँ और दावत मिलने के बाद बताओ तुम क्या कहोगे पिल्खुल सही हम ट्रिक और ट्रीटिंग के लिए तयार हैं ठीक है अब हमें घर ढूड़ने होंगे सुनो वो वाला देखो चलो कोशिश करो ठेक है हमारा पहला ट्रिक और ट्रीट वाँ देखो उस कद्दू को कद्दू को तराशना हेलोवीन की परंपरा है बहुत बढ़िया मैं दर्वाजा खट खट आता हूँ तुम कहना ट्रिक और ट्रीट क sûr क्टपी ये खुटक ये इननौनी पत्सें कि आडिल्ट हम आडिव्ली पट्प स्दूЗ carbohydrate vibes numero हमाड़ त Cute इंगे अरड़ी तैक घूटक मझे मझेन जाकि मैं इव्ल्क घॉके घुकेम खरोकर तर त conservative आट कि proceeding ये तर ब沒से किंत उपकर ये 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 चाबाश बच्चों, चलो, अब अगला घर ढूनते हैं, मुझे दर्वाजा खटाले दो च्रिक्रिकर टीट थैंक यू यूर वलकुम वद्यू से थैंक यू तर्वा थैंक्स यूर वलकुम बाडिया I know that's really good guys Thank you Happy Halloween Happy Halloween ठीक है, अब हम आगे दूसरे घर में Trick or treat Happy Halloween Thank you You're welcome Thanks You're welcome Thank you You're welcome Bye, Happy Halloween Happy Halloween Happy Halloween बच्चो, ट्रिक और टीट के लिए ये हमारा आखरी घर है Trick or treat Wow, मेरी जैसे बदमाश Happy Halloween Thank you Thank you You're welcome You say Marshall Thank you You're welcome I know that's your favorite बच्चो, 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 हेलोवीन ट्रीट में तुम्हे क्या मिला, क्या तुम देखना चाहते हो Candy treasure ले के आओ, मैं और नहीं रुख सकता ठीक है Sky, ये लो तुम्हारा अरे बाँ, इतनी सारी ट्रीट्स, मुझे तो कार भी मिल गई ठीक है, चेज अब तुम्हारी बारी Wow, मुझे भी जल्दी देखना है देखो, मुझे ये लाइट मिली बढ़िया है ना ये लो रबल, ये रही तुम्हारी ट्रीट बास्केट वाँ, बहुत सारा सामान मुझे बबल्स भी मिले ये बबल्स क्या हुआ रबल? Candy candle, मुफली है तो इससे क्या परिशानी है? मुझे मुफली से अलर्जी है मैं इसे खाते ही बिमार पढ़ जाता हूँ मैं देखता हूँ रबल आरे हाँ, इसमें मुझे फली है रबल, तुम इसे बिल्कुल नहीं खा सकते मैं एक परी हूँ और मैं अपने जादू से रबल की कैंडी ठीक कर सकती हूँ स्काई, ये बहुत अच्छा आइडिया है आबरा का डाबरा अरे रबल, देखो, अब किसी भी कैंडी में मुझे फली नहीं दिख रही धन्यवाद स्काई, अब मैं अपनी कैंडी खा सकता हूँ इंतजार के लिए धन्यवाद मार्शल, अब तुम्हारी बारी वाँ, मैं सिर्फ खजाने को देख रहा हूँ, मतलब ट्रीट अरे ध्यान से देखो, मेरे पास तो कद्दू वाली कैंडी है जरा रुको मार्शल, और देखो, कुछ कैंडीस के अंजर रैपिंग नहीं हुई रैपिंग नहीं हुई, ऐसा कैसे हो सकता है इस तरह के कैंडी जिस पर रैपिंग नहीं हुई, वो गंदी हो सकती है ये स्वादिश्ट हो सकती है, लेकिन ये आपको बिमार कर सकती है लेकिन घबराओ नहीं, हमारे पास खाने के लिए और भी कैंडी है ठीक है, क्या अब हम ये कैंडीस खा सकते है? इतनी सारी नहीं स्काई, ये बहुत सारी कैंडी है तुम थोड़ी बहुत खा सकती हो, लेकिन बाकी बचा कर रखो हाँ, ये बढ़िया सुझाव है, सबको हैपी हैलोवीन हैपी हैलोवीन बच्चों, उमीद है, मज़ा आया होगा बाई, हैपी हैलोवीन